कच के चले जाने के बाद देवयानी बहुत दुखी हुई। एक दिन की बात है, देवयानी राजकुमारी शर्मिष्ठा के साथ नदी पर स्नान करने गई। राजकुमारी शर्मिष्ठा असुर राज राजा विश्पवा की पुत्री थी और असुर राज ने शुक्राचार्य को अपने राजमहल में मुख्य सलाहकार के रूप में नियुक्त किया था। इसी कारण राजकुमारी शर्मिष्ठा और देवयानी के बीच मित्रता थी। जब राजकुमारी शर्मिष्ठा और देवयानी स्नान कर रही थी तभी अचानक जोर से हवा चली और राजकुमारी शर्मिष्ठा और देवयानी दोनों के कपड़े इधर उधर फैल गए और जब देवयानी स्नान करके आई तो उसने गलती से शर्मिष्ठा के कपड़े पहन लिए। ये देखकर शर्मिष्ठा क्रोधित हो उठी और उसने चिढ़कर बोल दिया कि या राजकुमारी के वस्त्र पहन लेने से तुम राजकुमारी नहीं बन जाओगी। तुम्हारे पिता मेरे महल में सेवक बनकर रहते हैं और तुम भी सेवक ही हो। देवयानी बहुत ही सुंदर युवती थी और राजकुमारी के कपड़े पहन लेने से वो और भी सुंदर लगने लगी। शर्मिष्ठा भी रूपवती थी, परंतु जलन और गुस्से की भावना से उसने रास्ते में देवयानी को उसने एक कुएं में धकेल दिया और अपनी महल चली गई। देवयानी मदद की पुकार लगती रही, परंतु उसकी मदद करने कोई नहीं आया। सौभाग्यवश उसी जंगल में युवा राजा ययात शिकार कर रहे थे। जब उन्होंने मदद की पुकार सुनी तो देवयानी को बचाने आए। देवयानी ययात की सुंदरता पर मोहित हो गई। युवा भी देवयानी की सुंदरता देखकर मोहित हो उठे। देवयानी ने ययात के समक्ष विवाह का प्रस्ताव रखा तो ययात ने ये प्रस्ताव स्वीकार कर लिया, परंतु जब ययात को इस बात का ज्ञात हुआ कि देवयानी शुक्राचार्य की पुत्री है तो वो सोच में पड़ गए। उन्होंने देवयानी से कहा, गुरु शुक्राचार्य इस विवाह को कभी स्वीकार नहीं करेंगे, अतः मैं ये विवाह नहीं कर सकता। ये बोल ययात ने देवयानी से जाने की आज्ञा मांगी। देवयानी बहुत दुखी हुई और व्यथित मन लेकर वो वहीं बैठ गई। शाम ढलने को आई, परंतु देवयानी अब तक घर नहीं गई थी। शुक्राचार्य बहुत चिंतित हो गए और देवयानी की तलाश में जंगल में निकल पड़े। जब वो जंगल पहुंचे तो उन्होंने अपनी पुत्री को रोते हुए देखा। पूरे शरीर पर घाव के निशान थे। ये सब शुक्राचार्य से देखा नहीं गया। उन्होंने अपनी पुत्री से इन सब का कारण पूछा तो देवयानी ने कहा, शर्मिष्ठा ने उससे दासी कहकर उसका अपमान किया है। वह जब तक शर्मिष्ठा को अपनी दासी नहीं बना लेगी तब तक यहाँ से हिलेगी नहीं। ये सुनकर शुक्राचार्य बहुत दुखी हुए। यह एक ऐसी इच्छा थी जो कभी पूरी नहीं हो सकती। गुरु शुक्राचार्य ने राजा को ये संदेश दिया, यदि उनकी पुत्री देवयानी की सेविका नहीं बनी तो वह महल में कभी वापस नहीं आएंगे। राजा जानते थे यदि शुक्राचार्य महल में पुनः नहीं आए तो असुरों का विनाश निश्चित है। राजा ने देवयानी की शर्त मान ली और शर्मिष्ठा देवयानी के सेविका रूप में उसके पास गई और इस तरह देवयानी की प्रतिज्ञा पूरी हुई। बहुत समय बीत जाने के पश्चात एक दिन देवयानी जंगल में घूम रही थी तो उसी जंगल में ययात भी शिकार करने गए हुए थे। दोनों एक दूसरे को देखकर बहुत प्रसन्न हुए। तत्पश्चात देवयानी ने एक बार फिर उसके सामने विवाह का प्रस्ताव रखा। इस बार वह ययात को शुक्राचार्य के पास ले गई। शुक्राचार्य ने देवयानी की खुशी के लिए उनका विवाह करवाने हेतु मान गए, परंतु उन्होंने ययात के समक्ष एक प्रस्ताव रखा कि विवाह के पश्चात देवयानी आंखों में एक भी अश्रु नहीं आनी चाहिए।
ययात ने ये प्रस्ताव स्वीकार किया और देवयानी को लेकर अपने राज्य लौट गया और खुशी खुशी रहने लगे। शर्मिष्ठा भी देवयानी के साथ गई क्योंकि वह देवयानी की दासी थी। दासी होने के बावजूद वह एक राजकुमारी थी, इसीलिए उसे भी एक महल रहने के लिए दिया गया। आगे की कहानी अगले भाग में सुनेंगे। दोस्तों, इसी प्रकार की कहानी सुनने के लिए हमारे चैनल Bhakti Katha Kahania को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।